नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 24 दिसंबर 2021 का दिन मित्रों कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। पंचांग के अनुसार देखें मित्रों तो 24 दिसंबर को शुक्रवार का वार है, साथ में पौष मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है और मित्रों मघा नक्षत्र है और सूर्य जो है वह धनु राशि में विराजमान रहेंगे, तो वही दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह सिंह राशि में संचार करेंगे। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का कन्या राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं, क्या खुशखबरियां हैं मित्रों, समस्त जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। आप सभी से विनम्र अनुरोध करते हैं मित्रों कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत कुछ खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं, तो वहीं वीडियो के अंत में शुक्रवार के दो ऐसे उपाय भी हम आपको बताने वाले हैं मित्रों, जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों इन उपायों को आजमाकर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों हमारे गुरु जी कहते हैं कि जिस प्रकार दूध, दही, छाछ, मक्खन, घी ये सब एक ही वंश के हैं, फिर भी सभी की कीमत अलग-अलग होती है, क्योंकि श्रेष्ठता जन्म से नहीं बल्कि अपने कला, गुण और कर्मों से प्राप्त होती है। तो मित्रों जीवन में हमेशा अपने कला और कर्म का उचित उपयोग कीजिएगा, उचित कर्म कीजिएगा और अच्छे गुण अपने जीवन में उतारिएगा, तभी आपकी कीमत बढ़ेगी, वरना मित्रों आपकी गिनती भी अकर्म जैसे कर्मों में बढ़ती रहेगी। तो मित्रों गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों बात करते हैं अगले 24 घंटे यानी कि 24 दिसंबर के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों एक जैसे विचार और एक जैसे काम की वजह से परिणाम में बदलाव नजर नहीं आ रहा है। काम में बदलाव करने की कोशिश आपको करनी होगी मित्रों, क्योंकि आप एक ही काम और एक ही विचार से बोर हो चुके हैं। अपनी नकारात्मक बातों का सामना करते समय आपको थोड़ी कठिनाई महसूस होगी, लेकिन इन बातों को बदलने की वजह से आपको मनचाहा बदलाव जीवन में नजर आएगा। एवं काम से संबंधित कठिनाई महसूस होते हुए भी काम को अधूरा छोड़ सकते हैं, परंतु ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें। काम हाथ में लिया है तो उस काम को पूरा करके ही छोड़े और रिलेशनशिप के संबंध में किए गए प्रयास आपके लिए सकारात्मक रह सकते हैं, परंतु मित्रों बार-बार सेहत में आ रहे बदलाव का कारण जानना आपके लिए संभव होगा, इस कारण आप उचित उपाय कर पाएंगे। तो वहीं मित्रों सकारात्मक घटनाएं घटती रहेगी और इसके बाद भी आपकी अपेक्षाएं पूरी नहीं हो पाएगी।
विदेश में रहने वाले किसी व्यक्ति या रिश्तेदार के साथ आपकी मुलाकात हो सकती है और यह मुलाकात फायदेमंद भी रहेगी। मित्रों, खुद के लिए लक्ष्य बनाते समय इस लक्ष्य का तनाव अपने जीवन पर बिल्कुल भी ना होने दे, क्योंकि उस लक्ष्य को आप आसानी से तो नहीं परंतु कुछ मेहनत से प्राप्त कर पाएंगे। और कार्य स्थल पर मिले अपयश को भूलने की पूरी कोशिश करें। सभी बातों में पार्टनर आपको पूरी तरह से मदद नहीं कर सकते, परंतु कुछ बातों को खुद ही सुलझाना होगा। और यह भी ध्यान रखिएगा मित्रों कि आपको प्राप्त हो रहे मौके और सकारात्मक ऊर्जा का फायदा उठाने की कोशिश करें। परिवार के किसी व्यक्ति के बारे में सकारात्मक खबर प्राप्त हो सकती है, इस कारण पूरे परिवार का वातावरण आनंदित हो सकता है एवं रिश्तेदारों के साथ मिलकर गेट टुगेदर या पार्टी का आयोजन भी हो सकता है। तो इसी के मित्रों परिवार में कुछ धार्मिक यात्रा भी हो सकती है, तो आपको यश मिलेगा। करियर और काम संबंधित खुश खबर भी जल्दी प्राप्त होगी और अविवाहित लोगों का विवाह भी तय हो सकता है। लेकिन मित्रों, परिचित व्यक्ति या मित्र परिवार में से ही किसी व्यक्ति का चुनाव जीवन साथी के रूप में किया जा सकता है और यह आपके पार्टनर और आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी भी हो सकती है। तो वहीं मित्रों, आपके द्वारा किए गए प्रयत्नों की वजह से बड़े लक्ष्यों की प्राप्ति हो सकती है, लेकिन अंत तक बड़ी खबर भी आपको मिल सकती है, जिससे आनंदित महसूस होगा। जीवन संबंधित जिन बातों में बदलाव देखना चाहते हैं उनकी शुरुआत भी आपको धीरे-धीरे ही सही लेकिन होती हुई नजर आएगी और यह परिवर्तन आपके जीवन का सबसे बड़ा परिवर्तन होगा। अपने काम में आप पारंगत होने लगे हैं, अपने काम से आपको मान सम्मान भी मिलता दिख रहा है। तो वही मित्रों, काम को और ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए आपको प्रयास करने होंगे। रिलेशनशिप में संबंधित बातों में सकारात्मकता महसूस होने के बाद भी पार्टनर का चुनाव करने के लिए थोड़ा और वक्त लग सकता है। मित्रों, शरीर की गर्मी को बिल्कुल भी ना बढ़ने दें एवं सेहत के प्रति किसी भी प्रकार की लापरवाही नहीं बरतनी है। और मित्रों, स्वभाव में उत्पन्न हो रही बेचैनी और चंचलता धीरे-धीरे कम होने लगेगी और कई बातों में आपका नजरिया भी बदल सकता है। साथ में स्वभाव में आ रहा लचीलापन और स्थिति के लिए किया गया समझौता जीवन में स्थिरता ला सकता है। जो लोग कला क्षेत्र से जुड़े हैं उन लोगों को अपना काम नए सिरे से पेश करने की आवश्यकता होगी एवं पार्टनर के लिए जो आपके विचार हैं, जो भावनाएं हैं, उनको स्पष्ट स्वरूप से पार्टनर के सामने बोलने की आवश्यकता होगी। मित्रों, जो भी बात आपके दिल में, दिमाग में या मन में है तो उसे पार्टनर के सामने आसानी से बोल दे, वरना मित्रों इससे आपके रिश्तों में थोड़ी सी गड़बड़ाहट हो सकती है। विटामिन की कमी की वजह से शारीरिक कमजोरी भी महसूस हो सकती है एवं जिन बातों की वजह से आपको स्थिरता महसूस हो रही है उनका पूरा आनंद लेने की कोशिश करनी होगी। आपके विचार आपके भविष्य की तरफ जा रहे हैं, इस वजह से बेचैनी भी उत्पन्न हो सकती है, परंतु प्रगति मिलने के बाद भी थोड़ी बहुत चिंता आपको महसूस हो सकती है। मित्रों, पैसों की आवक बढ़ाने पर जितना ध्यान आपने दिया है उसी तरह से मनचाहा प्रोजेक्ट प्राप्त करने के लिए आपको प्रयास करने की जरूरत है। खुद की बातों में अधिक उलझे रहने की वजह से पार्टनर की ओर ध्यान दे पाना बिल्कुल संभव नहीं है। और मित्रों, कमर में जकड़न महसूस हो सकती है। पैसों से संबंधित किए गए लेन देन आपको फायदा दिलाएंगे। आपको प्राप्त हुए फायदे से परिवार के किसी व्यक्ति की पैसों से संबंधित चिंता दूर हो सकती है और फिलहाल आपको आपके कर्मों के अनुसार ही फल मिल रहा है, इसलिए अपनी हर एक काम पर और विचार पर बारीकी से ध्यान रखें। अच्छे कर्म करें, अच्छे काम करें। मित्रों, कंस्ट्रक्शन और स्टॉक मार्केट से जुड़े लोगों को निर्णय लेते समय सोच समझकर आगे बढ़ना होगा, क्योंकि वह जो अभी आगे का सोच रहे हैं उन्हें थोड़ा टाइम लगेगा और जो वर्तमान में जी रहे हैं उन्हें आनंद भी महसूस होगा। मित्रों, पार्टनर्स एक दूसरे को दी गई मदद जताने की गलती बिल्कुल भी ना करें, वरना इस वजह से आपके संबंधों में खटास आ सकती है और कम समय में अधिक काम को पूरा कर पाना आपके लिए जरूरी होगा। इस कारण व्यवस्था बनी रहेगी, लेकिन अपेक्षा के अनुसार काम आप कर भी पाएंगे। तनाव वाली परिस्थिति होने के बाद भी कार्य को अंजाम तक पहुंचाने की वजह से प्रसन्नता बनी रहेगी एवं आपके काम से संबंधित अनुभवी व्यक्ति से प्राप्त हुए सुझाव की वजह से बड़ी समस्या दूर हो सकती है। जाने अनजाने में भी पार्टनर को बिल्कुल आहत ना करें और गलत खान पान की वजह से गैस संबंधित तकलीफ आपको हो सकती है। मित्रों, नए लोग और नई परिस्थिति के साथ एडजस्ट करने में थोड़ी तकलीफ हो सकती है। अपनी परिस्थिति को नकारात्मक समझने की गलती ना करें। धीरे धीरे कामों को आप सीख पाएंगे, इसलिए थोड़ा संयम बनाए रखना बहुत जरूरी होगा। तो वही करियर से संबंधित जो मौके चले गए हैं उनके बारे में पछतावा ना करें, क्योंकि मित्रों अगर आप पछतावा करेंगे तो आपको केवल दुख ही होगा। पार्टनर के साथ छोटी मोटी बातों पर विवाद हो सकते हैं, लेकिन एक दूसरे को खुश रखने की कोशिश भी की जाएगी। शारीरिक कमजोरी महसूस हो सकती है, आराम करने पर जोर देना होगा। मित्रों, मेडिटेशन और प्राणायाम के जरिए अपने विचारों को काबू में रख पाएंगे। जब तक मन की बेचैनी दूर नहीं होती तब तक परिस्थिति को जैसी है वैसी ही चलान दे। मित्रों, अपने विचारों में स्पष्टता लाने के प्रयत्न करें एवं जमीन से जुड़े या रियल एस्टेट से संबंधित काम करने वाले लोगों को पैसों से संबंधित तनाव महसूस हो सकता है, लेकिन तनाव के कारण गलत व्यक्ति के साथ व्यवहार करने की गलती बिल्कुल ना करें। पार्टनर के साथ की गई बातचीत और उनके साथ बिताए हुए वक्त की वजह से आपको सकारात्मक महसूस होगा। आपके अंदर काबिलियत होने के बाद भी विश्वास की कमी की वजह से नए अवसरों को देख नहीं पा रहे हैं। कभी-कभी अपनी समस्या का समाधान मिलने में वक्त लग सकता है, इसलिए हर एक समस्या का समाधान जरूरी मिलता नहीं है, इसलिए निराश ना हो। काम से संबंधित प्राप्त हुए अवसर की वजह से जीवन में बदलाव लाना आवश्यक होगा और इस कारण काम के लिए थोड़ी नकारात्मकता महसूस हो सकती है। मित्रों ध्यान रखिएगा कि आपके आसपास बढ़ रहा नकारात्मकता का असर आपके रिलेशनशिप पर बिल्कुल भी ना होने दे, क्योंकि अगर आपके रिलेशनशिप पर इसका असर हुआ मित्रों तो इस वजह से आपकी रिलेशनशिप में दिक्कतें आ सकती हैं। तो मित्रों ध्यान रखिएगा कि ऐसे कोई भी काम ना करे जिस वजह से आपके रिलेशनशिप में कुछ दिक्कत आए। तो चलिए मित्रों अब बात करते हैं शुक्रवार के उन दो उपायों के बारे में। तो मित्रों ध्यान रखिएगा कि शुक्रवार के दिन शाम के समय दरवाजा बंद मत कीजिएगा। सबसे बड़ा विचार है मित्रों, सबसे बड़ा उपाय है, सो गौर से सुनिएगा। शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि शाम के वक्त यानी गोधूली बेला में मुख्य द्वार को कुछ वक्त के लिए खोल देना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि शाम के वक्त माँ लक्ष्मी भ्रमण करती है, इसलिए संध्या काल में घर के पूजा स्थल में दीप प्रज्वलित करके घर के समय घर के मुख्य द्वार को खोल देना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का वास सदैव आपके घर में रहेगा। तो मित्रों शुक्रवार के दिन आप माता लक्ष्मी की एक छोटी सी पूजा भी कर सकते हैं यदि आपके व्यापार कारोबार में कुछ भी दिक्कतें आ रही हो। तो वीडियो की समाप्ति जो है वह यहीं पर होती है। मित्रों दैनिक राशिफल एवं रोजाना ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा। वह पास में वह घंटी भी दबाकर आप सभी मित्रों हमारे यूट्यूब चैनल से अभी जुड़ जाइएगा। और आप मित्रों कमेंट बॉक्स में श्री राधे, ओम नमः शिवाय, जय माता दी समस्त देवी देवताओं का नाम अवश्य लिख दीजिएगा। तो मित्रों मिलते हैं आपके साथ अगले राशि फल की वीडियो में।